हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल शेफ अशोक स्ट्रीट में। मैं हूं शेफ अशोक। फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊं
fruit custard बनाने की बहुत ही आसान रेसिपी है। खाने के अंदर तो ये बहुत ही स्वादिष्ट लगता है, ये बनाना भी इसे उतना ही आसान है। कई बार आपने इसे ट्राई भी किया होगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो पूरा देखिएगा। रेसिपी अगर अच्छी लगती है आपको तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं हम fruit custard बनाना। सबसे पहले हम एक बर्तन के अंदर मिल्क ऐड कर लेंगे गर्म करने के लिए। यहाँ पर मैंने आधा लीटर मिल्क लिया है। आप कोई भी मिल्क यूज कर सकते हैं, गोल्ड वाला यूज कर सकते हैं, टोन वाला यूज कर सकते हैं। साथ में मैं इसके अंदर ऐड कर लूँगा 10 से 12 रेसे केसर के। जैसे ही मिल्क हमारा हल्का वार्म होता है, गर्म नहीं करना है, पहले हल्का सा वार्म होता है, तब हम इसके अंदर थोड़ा सा एक कटोरी में मिल्क अलग से निकाल लेंगे। ये जो अलग कटोरी के अंदर हम मिल्क निकालते हैं, इसके अंदर हम custard घोलेंगे। आप चाहो तो इस नॉर्मल जो ठंडा मिल्क होता है उसके अंदर भी घोल सकते हो, लेकिन जब हल्का वार्म वाटर वार्म होगा तो उसके अंदर custard ज़्यादा काम करेगा। चलिए, मैंने यहाँ पर 2 टेबलस्पून Vanilla custard इसके अंदर ऐड कर लिया। अब आराम से घुमाते हुए हम custard को अच्छे से इसके अंदर मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर हमें ध्यान रखना है कि इसके अंदर बिल्कुल भी लम्स नहीं होने चाहिए। देखिए, मैंने अच्छे से इसे घोल कर हिलाकर बढ़िया सा मिक्स कर लिया। कहीं भी इसके अंदर बिल्कुल भी लम्स नहीं है। मिल्क भी हमारा गर्म होने आ गया। हल्का सा हिलाते हुए हम इसे पहले मिक्स कर लेंगे। उसके बाद पहले हम इसके अंदर चीनी ऐड करेंगे। यहाँ पर 50 ग्राम चीनी लिया है मैंने, वो हम इसके अंदर ऐड कर लेंगे। चीनी को पहले हम इसके अंदर अच्छे से घुलने देंगे। 1 मिनट का समय लगेगा। मिल्क हमारा गर्म है तो चीनी आराम से इसके अंदर घुल जाएगी। उसके बाद हम इसके अंदर custard ऐड कर लेंगे। जैसे ही आप इसके अंदर custard डालेंगे तो custard को डालने के बाद आपको तुरंत मिल्क को हिला देना चाहिए। उससे क्या है, custard कहीं एक जगह जमेगा नहीं। बस लगातार हम इसे हिलाते रहेंगे ताकि custard मिल्क के साथ अच्छे से मिल जाएगा और मिल्क भी हमारा एकदम थिक हो जाएगा। अगर आप इसे थोड़ी देर भी रख लेते हैं तो आपके अंदर लम्प्स बन सकते हैं, इसीलिए हम बस गैस की फ्लेम को यहाँ पर हम बंद कर लेंगे और इसे कंटिन्यू हिलाते हुए मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, custard हमारा काफ़ी अच्छे से मिल्क के साथ मिल चुका है और fruit custard हमारा बन चुका है। लेकिन अभी ये प्रोसेस कंप्लीट नहीं हुआ। देखिए, उसके बाद हमें इसे ठंडा करना है। तो मैंने इसे एक परात के अंदर रख लिया और साइड में इसके हम पानी भर देंगे। आप चाहे तो फ्रिज के अंदर भी रख सकते हैं, लेकिन फ्रिज के अंदर custard के अंदर लम्स बन सकते हैं, यानी गांठें बन सकती है। तो उसे आप उस कंडीशन में आपको इसे विस्कर से काफ़ी अच्छे से उसके बाद मिक्स करना होगा। custard को बीच बीच में हम हिलाते रहेंगे ताकि custard हमारा एकदम लम्स ना बने और तब तक हम fruit भी काट लेंगे। fruit यहाँ पर देखिए डाइस कटिंग के अंदर हम काटेंगे, यानी हल्का हल्का सा मोटा रखेंगे fruit को। fruit के अंदर आप कोई भी fruit ले सकते हैं, जो आपके पास अवेलेबल है वो fruit आप इसमें ले सकते हैं, या आपको जो fruit पसंद है वो आप इसमें डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर पपीता लिया है, कीवी लिया है, बनाना लिया है, स्ट्रॉबेरी लिया है और अनार लिया है और साथ में हमने एप्पल लिया है। टोटल सब मिला के हमने 1.5 कप fruit कट किए हैं।
जैसे ही हमारा fruit custard ठंडा होता है तो हम इसे हिलाकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहे तो विस्कर से भी हिला के इसे मिक्स कर सकते हैं। फ्रिज के अंदर भी अगर आप रखते हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं, बस उसके बाद में आपने विस्कर से हिलाकर अच्छे से इसको मिक्स करना है, एकदम क्रीम स्टाइल हो जाए उस स्टेज तक। उसके बाद हम इसके अंदर fruit ऐड कर लेंगे। टोटल 1.5 कप हमने fruit ऐड किया है। आपको जो fruit पसंद है वो आप इसके अंदर डाल सकते हैं। अच्छे से हिलाकर इसके बाद मिक्स कर लेंगे और fruit custard हमारा बन के तैयार है। बहुत ही स्वादिष्ट लगता है खाने के अंदर ये। कई बार आपने इसे ट्राई भी किया होगा, नहीं किया होगा तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। रेसिपी कैसी लगी आपको कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे नई रेसिपी के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद।